Hello friend, welcome back to study with learning and this is Priyanshu. तो जैसा कि आप सभी को पता ही है, हमारा leadership का टॉपिक चला हुआ था। इसके फर्स्ट पार्ट में यानी कि पार्ट वन में हमने leadership के बारे में पढ़ा था। उस वीडियो में मैंने बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हुए हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरे YouTube channel study with learning पर जाके उस वीडियो को एक बार जरूर देख ले, क्योंकि leadership से आपके Exam में कम से कम पंद्रह से बीस नंबर के क्वेश्चन बनते हैं। तो आप इन वीडियो को पूरा देखें, ठीक है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बार वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। शुरुआत करते हैं अनुशासन से। देखो यहाँ से आपके Exam में इसकी डेफिनेशन वगैरह पूछ लेगा, बोल देगा कि अनुशासन क्या है या फिर अनुशासन की परिभाषा लिखो। तो देख लेंगे अनुशासन के बारे में भी। अनुशासन का अर्थ है प्रत्येक सैनिक को जो कार्य सौंपा जाए, मतलब जो कोई भी सैनिक हो जाएगा उसको जो कार्य सौंपा जाए वह उसे भक्ति के साथ निश्चित योजना, निश्चित ढंग व स्वयं के निश्चित उत्तरदायित्व के साथ पूरा कर दे। अनुशासन एक ऐसी इकाई है, अनुशासन एक ऐसी इकाई है जिस पर सेना का कुशल संचालन आधारित है। अन्यथा अनुशासनहीन सेना, अनुशासनहीन सेना जानवरों के झुंड के मात्र रह जाएगी। मतलब अगर हमारे अंदर अनुशासन ही नहीं होगा तो हम किसी काम के नहीं है, क्योंकि अनुशासन का होना हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब अनुशासन दो प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से? एक हो जाएगा हमारा व्यक्तिगत अनुशासन और एक हो जाएगा हमारा सामूहिक अनुशासन। अब इनके बारे में हम आगे देखते हैं। अगर बात करें व्यक्तिगत अनुशासन के बारे में तो देख लेंगे, सबसे पहले इसके बारे में भी देख लेंगे, फिर सामूहिक अनुशासन के बारे में देखते हैं। तो ये हो जाएगा वह स्वयं ही उचित तथा नियमित का चुनाव करता है, स्वयं ही उचित तथा नियमित का चुनाव करता है। इस नियंत्रण में किसी प्रकार की बाहरी दबाव नियंत्रण नहीं थोपा जाता, इसलिए इसे आत्म अनुशासन भी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? इसलिए इसे आत्म अनुशासन भी कहते हैं। इस प्रकार के अनुशासन में व्यक्ति की अपनी संकल्प शक्ति विशेष रूप से सहायक होती है। जो इससे ये वाला व्यक्तिगत अनुशासन होता है, इसमें मानव की जो संकल्प शक्ति है होती है उसका विशेष रूप से सहायता सहायक होती है। अब बात करें सामूहिक अनुशासन के बारे में। सामूहिक अनुशासन क्या है? यह पूर्णतः ड्रिल पर आधारित है। किस पर? यह पूर्णतः ड्रिल पर आधारित है। इसमें एक दूसरे के साथ मिलजुल कर कार्य करने की क्षमता का विकास होता है। यह हमारा सामूहिक अनुशासन है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन हो जाएगा कर्तव्य से आप क्या समझते हैं। देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके Exam में पूछ सकता है। तो देख लेंगे कर्तव्य के बारे में भी। कर्तव्य का अर्थ है कि अपने मोराल के अनुसार, अपने मोराल के अनुसार अपने दायित्व को, अधिकारों को समझते हुए उचित व्यवहार के साथ अपने सभी कार्यों को समय के साथ सही तरीके से पूर्ण करना क्या कहलाता है? कर्तव्य कहलाता है। ठीक है, प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य है कि वह अपने अधिकारों को ध्यान में रखकर कर्तव्य के प्रति न्यौछावर रहे, अपने कर्तव्य को कभी भी वजन नहीं समझना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
देखो यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पक्का बनेगा, टीम से आप क्या समझते हो या फिर एक अच्छी टीम की विशेषताएं बताओ। तो देख लेंगे सबसे पहले टीम के बारे में। किसी उद्देश्य किसी उद्देश्य प्राप्ति हेतु जो संगठन तैयार किया जाता है उसे टीम कहते हैं, अथवा सामूहिक रूप से किसी कार्य को करने की भावना टीम कहलाती है। किसी कठिन और बड़े काम को टीम भावना से ही पूरा किया जा सकता है। अब बात करें एक अच्छी टीम की विशेषता के बारे में, तो कौन-कौन सी विशेषता हो जाएगी देख लेंगे। ऊंची कोटि का प्रदर्शन होना चाहिए उस टीम का, भेदभाव रहित होनी चाहिए, मतलब उस टीम के अंदर भेदभाव नहीं होना चाहिए, एक दूसरे पर विश्वास होना चाहिए, सहकारिता की भावना से कार्य करना चाहिए और उस टीम का ऊंचा मनोबल होना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, आप अपने व्यक्तिगत के विकास के लिए कौन से सात कदम उठाना चाहेंगे? तो कौन कौन से हो जाएंगे देख लेंगे। सत्यवादी, कर्तव्यनिष्ठा, सहयोग, न्यायवादिता, ईमानदारी, सहानुभूति, वफादारी और सहनशीलता। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, व्यक्तिगत के विकास में ncc का क्या योगदान। देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में इस क्वेश्चन को पूछ सकता है। तो व्यक्तिगत के विकास में निम्नलिखित योगदान हो जाएगी, कौन कौन से हो जाएंगे देख लेंगे। ड्रिल के द्वारा, कैंपों के द्वारा, प्रतियोगिताओं के द्वारा, खेलों के द्वारा, सहायक क्रियाकलापों के द्वारा और यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम के द्वारा। देखो जो यहाँ पे दूसरा पॉइंट है, यहाँ पे कैंप लिखा हुआ है, टेम्पो लिख दिया, यहाँ पे कैंप लिखा हुआ है। ठीक है, इसको आप सही कर लेंगे। कैंपों के द्वारा व्यक्तिगत विकास में योगदान ncc का योगदान होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं मोटिवेशन और मोराल में क्या अंतर है। देखो यहाँ से आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पक्का बनेगा, क्योंकि पिछले साल ये क्वेश्चन आया हुआ था ए और बी के एग्जाम में। ठीक है, तो शायद इस बार भी आपके एग्जाम में पूछ लेगा। देख लेंगे सबसे पहले मोटिवेशन के बारे में। मोटिवेशन व्यक्ति की वह मानसिक दशा है जब उसे किसी कार्य को या अपने लक्ष्य की प्राप्ति का जुनून कार्य सिद्धि तक बना रहता है, वह उस किसी भी विपरीत स्थिति में विचलित नहीं होता। मतलब मोटिवेशन का यहाँ कहने का अर्थ हो जाएगा, मोटिवेशन वह होता है जब किसी आदमी को अपने कार्य या फिर अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए कोई जुनून सिद्ध हो जाता है, उसके सिर पर जुनून चढ़ जाता है और वह किसी भी परिस्थिति में विचलित नहीं होता, तो वहाँ पे होता है मोटिवेशन। अगर बात की जाए मोराल के बारे में, यह क्या हो जाएगा, यह मन की वह स्थिति है, यह मन की वह स्थिति है जो व्यक्ति की इच्छा पूर्ति तक कार्य करने के लिए उत्साहित करती है। ठीक है, अगर बात करें इसके अंतर के बारे में, अंतर क्या हो जाएगा, मोराल व्यक्ति की इच्छा शक्ति को मजबूत करता है, जबकि मोटिवेशन कार्य सिद्धि तक कार्य करने को प्रेरित करता है, यह इसका अंतर हो जाएगा। अब बात करते हैं सेना की प्रथाएं लिखो। देखो ये क्वेश्चन तो आपको 100% आपके एग्जाम में देखने को मिल जाएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन हर बार रिपीट होता है, चाहे फिर एग्जाम आपका ए सर्टिफिकेट का हो, बी का हो या फिर सी सर्टिफिकेट का। तो देख लेंगे इस क्वेश्चन के बारे में भी, सेना की कौन कौन सी प्रथाएं होती हैं। सबसे पहले नंबर पर हो जाएगी सभी को उचित सम्मान देना, दूसरे नंबर पर हो जाएगी सैल्यूटिंग करना, तीसरे नंबर पर हो जाएगी राष्ट्रीय ध्वज का सैल्यूट करना, चौथा हो जाएगा राष्ट्रीय त्यौहार मनाना, पांचवा हो जाएगा राष्ट्रीय ज्ञान का सम्मान करना, पाँच छठा हो जाएगा मेडलों की इज्जत करना, सातवां हो जाएगा ड्रेस का सम्मान करना, आठवां हो जाएगा युद्ध जीतना, नौवां हो जाएगा राष्ट्रीय पताका फहराना या फिर राष्ट्रीय फ्लैग फहराना या फिर झंडा फहराना, ठीक है। जो इसका लास्ट पॉइंट हो जाएगा वो हो जाएगा दसवां, ये हो जाएगा स्त्रियों का सम्मान करना। ये क्या थी? ये सेना की प्रथाएं थी। देखो ये वाला क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप इस क्वेश्चन को अच्छे से याद कर लो, ठीक है।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को ऑन कर लो।